क्या कोई भी लड़ाई बिना सैनिक, बिना सोल्जर्स के लड़ी जा सकती है? तो इसका जवाब है हाँ। नमस्कार, मैं हूं deepikasharma और आप देख रहे हैं crime Tak. Israel defence force ने एक स्टेटमेंट जारी किया है जिसमें उन्होंने कहा कि वो एआई का यानी कि artificial intelligence का इस्तेमाल कर रहे हैं, जिससे कि वो अपनी लड़ाई Hamas के खिलाफ लड़ रहे हैं। आईडीएफ ने क्लेम किया कि 27 दिन में 12,000 टारगेट्स बनाए गए, लगभग 440 टारगेट एक दिन के हिसाब से। ये टारगेट एआई बनाता है। इस तरीके की टेक्निक का इस्तेमाल किया जाता है जो अपने टारगेट्स उस technology के अकॉर्डिंग ढूंढती है, फिर उन्हें डिस्ट्रॉय करती है, फिर चाहे वो Hamas का कोई एरिया हो, Hamas का कोई सैनिक हो। एआई की मदद से Hamas का खात्मा करने का प्रोसेस काफ़ी तेज़ है, यानी कि अगर कोई ह्यूमन, कोई इंसान लड़ रहा है तो उसके मुकाबले में ये technology तेज़ी से काम करती है, ये आईडीएफ का दावा है। एआई के ज़रिए एक खास तरह की टेक्निक का इस्तेमाल किया जाता है जिसे गॉस्पेल कहा जाता है। इस टेक्निक का नाम गॉस्पेल टेक्निक है। इसके ज़रिए ये लोगों को टारगेट करता है। ये सिस्टम मशीन लर्निंग एल्गोरिदम पर बेस्ड है, यानी कि पूरा technology पे बेस्ड है, क्योंकि जाहिर सी बात है एआई है तो technology है। कई सूत्रों से जानकारी जमा करता है, यानी कि इसके सूत्र कौन से होते हैं, सीसीटीवी फुटेज हो गया, या फ़ोन कॉल्स हो गई, डेटा हो गया, मैसेजेस हो गए, या ड्रोन फुटेज हो गया। इन तमाम चीज़ों से ये अपना डेटा रिकवर करता है, डेटा निकालता है और उसके जरिए फिर ये, उसके ज़रिए फिर ये टारगेट बनाता है। कोई भी देश अगर इकोनॉमिकली स्ट्रांग है, यानी कि अमेरिका हो गया, अगर ये इकोनॉमिकली देश स्ट्रांग है तो इस technology का इस्तेमाल किया जा सकता है और कई देश कर भी रहे हैं, और फिर इसका इस्तेमाल करके जंग जीती भी जा सकती है। इसमें सैनिकों का जो जान होती है, सैनिकों की जान बच जाती है, यानी कि आपका जो सोर्स, ह्यूमन सोर्स है वो बच सकता है। इसके अलावा लंदन की नॉन प्रॉफिट कंपनी एयर वॉर्स एक ऐसा नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जो ऐसी जंग पर नज़र रखती है, यानी कि Israel Hamas की जो जंग चल रही है वो उस पर नज़र रखती है, और रशिया यूक्रेन की वॉर जो चल रही है उस पर वो नज़र रखती है और अपने पास डेटा रखती है। एयरवॉर्स का कहना है कि एआई से लड़ना ज़्यादा खतरनाक है। ये तो आमतौर पर आपने कई बार देखा होगा कि artificial intelligence की वजह से कितना ज़्यादा माहौल डेंजरस हो गया है, लोगों की डीप फेक वीडियोस बनाए जा रहे हैं। इसी तरह से एयरवॉर्स का कहना ये है कि अगर आप एआई की मदद से जंग लड़ रहे हैं कोई भी, तो उसमें काफ़ी खतरा सिविलियंस का हो सकता है, यानी कि जो दोषी भी नहीं है उनकी भी जान जा सकती है। एयरवॉर्स का कहना है कि इसमें सिर्फ आतंकी नहीं बल्कि सिविलियंस की भी जान जा सकती है, जैसा कि मैंने अभी बताया। ये मिलिट्री एआई अमेरिका के पास है, चाइना भी इस पर अरबों डॉलर खर्च कर चुका है। चाइना भी ये technology अपने साथ रखना चाहता है। इसके अलावा रशिया के पास भी रोबोटिक कॉम्बैट सिस्टम है। इन सभी आर्टिफिशियल technology पर ये तमाम देश जो इकोनॉमिकली स्ट्रांग हैं वो तमाम देश इस पर काम कर रहे हैं। इसके अलावा अभी मजबूत देश एआई मिलिट्री पर काम कर रहे हैं, यानी कि सभी जितने मजबूत देश हैं वो एआई मिलिट्री पर काम कर रहे हैं। इंडिया भी artificial intelligence पर काफ़ी ज़्यादा काम कर रहा है, लेकिन जो Israel और Hamas की जंग है उसके बीच में ये जो डेटा है जो निकलकर सामने आया है, जिसमें 27 दिनों के जो 27 दिन पीछे बीते हैं उनमें 12,000 टारगेट्स बनाए गए हैं। तो इसके ज़रिए भी ये जंग Israel अपनी जीतना चाहता है, लेकिन उसमें खतरा सिविलियंस का बढ़ जाता है, उनको भी इसमें काफ़ी कुछ झेलना पड़ रहा है। जो एयर वॉर्स ने भी अपना डेटा सामने निकाला, उन्होंने भी यही कहा कि इस technology के ज़रिए आम लोगों के लिए ये भारी पड़ सकता है। अब जैसे कि एआई अपने हिसाब से टारगेट ढूंढता है, अपने हिसाब से उस पर अटैक करता है, तो कई बार एआई भी फेल हो जाता है। अब हाल ही में एक केस सामने आया था जहां पर एआई की मदद से एक आरोपी को सज़ा दी गई थी। ये रशिया का साइंटिस्ट है जिन्हें सज़ा दी गई थी, लेकिन ये गलत मामले में उनको पकड़ लिया गया। 10 महीने की जेल की सज़ा उस साइंटिस्ट ने काटी है, वो सिर्फ इस वजह से क्योंकि एआई ने उनका जो स्केच, जो कुछ सालों पहले हत्या हुई थी, उस हत्यारे का स्केच एक गवाह ने बनवाया था। अब उस स्केच से वो 55% उस साइंटिस्ट का चेहरा मैच हो गया, जिसकी वजह से कोर्ट ने उसे सज़ा सुनाई। अब सोचिए एआई यहाँ पर अप, अपनी गड़बड़ की वजह से उस साइंटिस्ट को 10 महीने जेल में काटने पड़े। अब उसी तरह से ये भी वही technology है जहाँ पर ये अपने टारगेट को फिक्स करती है, टारगेट को ढूंढती है अपने ड्रोन फुटेजेस के हिसाब से, सीसीटीवी के हिसाब से। तो कहीं ना कहीं technology गलत हो सकती है, लेकिन अभी इस technology का इस्तेमाल किया जा रहा है। फिलहाल इस खास एपिसोड में इतना ही। तब तक ताज़ा खबरों के लिए देखते रहिए Crime Tak.